अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चाइनीज़ स्पेशल। विंटर स्टार्ट होते ही बहुत अच्छी वेजिटेबल्स आती हैं। आज मैं आपके लिए बना रही हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल dragon chicken. इसको आप वेजिटेबल चिकन भी कह सकते हैं, रेड पेपर चिकन भी कह सकते हैं। बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चिकन लेंगे बोनलेस, फिर इसके अंदर हम डाल फिर मैं इसके अंदर डालूँगी crush red chillies, salt, soya sauce, dark soya sauce इस्तेमाल करेंगे। फिर इसके अंदर डाल दूँगी मैं ब्लैक पेपर, सिराशा। अगर आपको सिराशा नहीं पसंद तो आप इसके अंदर हॉट सॉस डाल सकते हैं। मैदा टू टेबल स्पून, कॉर्नफ्लोर डालेंगे three tablespoon. Dark soya sauce इस्तेमाल करें, इससे बहुत अच्छा रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा ही फ्लेवर आएगा। वन एग डाल देंगे इसके अंदर। उन सब चीज़ों को डालने के बाद अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अगर आपके पास लाइट सोया सॉस है तो आप डबल डालेंगे, अगर लाइट डार्क वाली है तो डार्क वाली कम डलती है। फिर हम लेंगे कुकिंग ऑयल, इसको हम फ्राई करेंगे सिंगल लेयर में। एक के ऊपर एक डालेंगे तो आपकी कोटिंग ख़राब हो जाएगी चिकन की और फिर रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा लुक भी नहीं आएगा, ना फ्लेवर आएगा। सिंगल लेयर में डालेंगे और डालते ही चमचा नहीं चलाएंगे, थोड़ी देर बाद चलाएंगे ताकि अच्छी तरह कोटिंग पक जाए, अच्छी तरह से चिकन फ्राई हो जाए। इसको गोल्डन ब्राउन कलर आने तक चिकन को पकाएंगे अच्छी तरह। बहुत ज़बरदस्त ये चिकन बनती है। इसको ट्राई करें, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखें, बगैर स्किप करें देखें। सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हर आने वाली रेसिपी का आप तक नोटिफिकेशन मिल जाए। मैंने आपको और भी चीज़ें सिखाई हैं, फ्राइड राइस, सूप भी बनाने सिखाए हैं, विंटर की और स्पेशल रेसिपीज़ भी सिखाई हैं। ज़रूर पेज पे देखें, सब्सक्राइब करें ताकि आपसे कोई रेसिपी मिस ना हो। फिर अब देखें मैं इसको मिक्स कर रही हूँ, साइड चेंज कर रही हूँ इसका। इसको इतनी देर पकाएंगे ताकि अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए, चिकन कच्ची ना रहे, अच्छे तरीके से चिकन पक जाए। देखें कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। इस तरह पूरी मैं हाफ़ के जी चिकन को फ्राई कर लूँगी। इसको हम अलग रख देंगे। फिर मैंने लिया है एक पतीली के अंदर वन कप पानी और रेड चिलीज़। इसको हम डालने के बाद एक बॉयल आने तक पकाएंगे। फिर मैं एक ग्राइंडर के अंदर इन चिलीज़ को डाल दूँगी। बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना इनको, बटन रेड चिलीज़ को बस एक बॉयल आने तक पकाना है। फिर ग्राइंडर के अंदर इसको हम डाल देंगे।
फिर इसके अंदर जो जिससे अंदर हमने बॉईल करा है उसमें से क्वार्टर कप पानी डालेंगे, कुटी हुई लाल मिर्चें डालेंगे वन टेबल स्पून और इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, अलग रख देंगे इसको। इसको हम डालेंगे इसकी सॉस में। अब लेंगे पतीले के अंदर ऑयल, फिर इसके अंदर डाल देंगे button red chillies, garlic chop. इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। गार्लिक को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, गार्लिक को कलर नहीं देंगे, बस हल्का सा पकाएंगे। फिर इसके अंदर जो हमने चिली पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे। वो डालने के बाद मिक्स करेंगे। चाइनीज़ खाना हमेशा फ्रेश सर्व करना चाहिए। अगर आप पहले से बना के रख देंगे तो आपका रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा फ्लेवर नहीं आएगा। डार्क सोया सॉस डाली है, केचप डाली है इसके अंदर। आपको सर्व करना है, आप चिकन पहले से फ्राई करके रख दें, इस तरह सॉस भी बना के रख दें। जब आपको डिनर पे सर्व करना हो उसी वक्त ही आप सॉस के अंदर वेजिटेबल और चिकन डाल के मिक्स करेंगे और सर्व करेंगे। ब्लैक पेपर डालेंगे, सॉल्ट डालेंगे, नमक कम रखेंगे क्योंकि सॉस के अंदर नमक होता है, सोया सॉस में भी। फिर कॉर्नफ्लोर डाल दें, कॉर्नफ्लोर डाल देंगे इसके अंदर दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लेके पानी में मिक्स करके डाल देंगे। मैंने इसके अंदर चिकन स्टॉक डाला है, अब आप इसके अंदर पानी भी डाल सकते हैं। इस तरह आप सॉस बना के रख दें, चिकन फ्राई करके रख दें। जब आपको सर्व करना हो डिनर पे, इस तरह आप red bell pepper, green capsicum ली है, डालेंगे, इसको मिक्स करेंगे और इसके अंदर फ्राई की हुई चिकन डाल देंगे और फिर हम इसको सर्व करेंगे। अब चाइनीज़ खाना पहले से बना के नहीं रखते, अगर आप पहले से बना के रख देंगे तो आपका रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा फ्लेवर भी नहीं आएगा, टेस्ट भी नहीं आएगा। और वेजिटेबल डालने के बाद, चिकन डालने के बाद ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस दो मिनट पकाएंगे ताकि अच्छी तरीके से चिकन भी इसके साथ मिक्स हो जाए, सॉस के साथ वेजिटेबल भी हल्की सी पक जाए। बहुत ज़्यादा वेजिटेबल को नहीं पकाते वरना वेजिटेबल का कलर ख़राब हो जाएगा, लुक ख़राब हो जाएगा और फिर आपको रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा फ्लेवर और फ्लेवर लुक भी नहीं आएगा। अब इसके साथ आप फ्राइड राइस सर्व कर सकते हैं, एग फ्राइड राइस, चाउमीन। मैं इसके साथ चाउमीन सर्व कर रही हूँ, आपकी मर्ज़ी है, आप इसके साथ गार्लिक फ्राइड राइस भी सर्व कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई करें, अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर रेसिपी पसंद आए तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, इंजॉय करें। आपकी मर्ज़ी है, इसके साथ फ्राइड राइस भी सर्व कर सकते हैं, ट्राई करें।